नमस्कार विद्यार्दी मित्रूं आजी आपड़े चित्रकलानी अंदर ओपजेक्ट ड्वाइंग केवरिते करू एवीसे समझ गेवेशू ओपजेक्ट एटले सूप ओपजेक्ट नी साधी व्याख्या करिवया दो ये धाये के मानव सर्जीत आकारों ने आपड़े ओपजेक्ट ड्वाइंग तरीके उडखिया छे गर्मा और गर्नी भार हावा गणाबदा ओपजेक्ट आपणी सामय होई छे तो ओपजेक्ट ड्वाइंग नों बेजिक स्ट्रक्चर केवरिते करवानू अने येनू ड्वाइंग केवरिते करवानू ये आज़े आपड़े सिखीशू सव प्रतम तो ओपजेक्ट ड्वाइंग करवा मारतेरे येनू बर्ने एक स्ट्रक्चर बनाव पड़े सव थी पहला यहाँ एक लाइन बनाऊ चुँ एक आपने एक पोट नो ड्रोइंग करूँ छे अने एवा अबजेक्ट नो तमे इस ड्रोइंग माटे पसंद करो कि जे तमारा गर्मा पड़या होई हम तो तमे ओबजेक्ट सामे गर्मा मुखी ने करो तो यह वधार इसालो चे तो यहाँ पोट नो एक ड्रोइंग करूँ छे एना पहले बेजिक स्ट्रक्चर बनाऊ चे सव प्रथम आपनो ओबजेक्ट एकदम सीधोरे एना माटे आ एक स्ट्रक्चर बनाऊ जे त्यार बाद ओबजेक्ट ना जे आकार जे छे अंदर जतो होए कोई आकर भार आवतो होए एनू बेजिक स्ट्रक्चर मुखवानू इद्याती मित्रो आवु जयरे तमे बनाऊ तेरे एद फस्तु द्यान राखवानू के एकदम लाइट करो अईया उथरू डार करूछू कांके तमने देखाए तमारे घरमा जारे करो तेरे लाइट करवानू अईया जे सेंटर लाइन छे एना थी लेप्ट साइड औने राइट साइड बनने इकवल रे एनू खास द्यान राखवानू छे सव प्रथम अईया जे छे राउंड वाड़ो अबजेक्ट छे तेम छत्ता पण हूँ यां सीधी लाइन करूछू कांके आपनों ड्रोइंग पर्फेक्ट रे आ एनू बेजिक फोम छे पर्फेक्ट ड्रोइंग बनाव माटे सव थी प्याला आ स्ट्रक्चर बहुज महत्वनू छे अने ए दोर्या पछीज तमे तमारू पर्फेक्ट ड्रोइंग करी शको छो आ बाद थे बेजिक फ्ट्रक्चर में अवे आपने यहने रियालिस्टिक ट्रच आपपो छे सव प्रथम आजे में आकर बनाएंग चे आर खूणा चे वन टू थ्री फोर एनने टच थाए एवी रिते आपने एक ओवल सेप बनावी शो तमें इच्छो तो आने तमें तमारी डाइरेक्शन मुझे गोड मुग करी शको छो अईया में आरीते करी उसे अमी सरकल तो तमने आरीते फावें तो आने आरीते पन लेजे शेको छो जेथी ड्रोइंग वदारे परफेक्ट बने अईया जेम जेम ड्रोइंग आगर वदे तेम बनने बाजू एकवल रे एक खास द्यान राखवानू छे त्यांके अबजेक्ट ड्रोइंग जेरे राउंड वाड़ो कोई अबजेक्ट होए तो यहनी डाबी यहने जमनी बनने बाजूस एक सर्खी समानता होए यह जरूरी छे अख्षुड ड्रोइंग जेरे परफेक्ट ही जाए त्यार बाद आपणे जे बेजिक आ लाइन छे आ जे लाइन आपड़े करीती हैं यह जे लाइन स्ट्रक्चर बनावेतु ए बदी जे लाइन तमारे एरे जादी रव करी देवानी जेथी ड्रोइंग तमारू परफेक् अब्चेक्ट नी, अवे मानो के कोई सीधू, मानो के बॉक्स बनाऊच, क्यूब, तो क्यूब माटे आपने सु करीशू, के बैए एक सीधी लाइन, आनो एक नियम छे, जे लाइन आपना सरीर्थी दूर जाए, ए नाने थती जाए, मानो के कमपास बॉक्स छे, कोईक लाखळानू लंब गन होए, एवा आकारो दुराव माटे आवा प्रकानी लाइन नू उप्योग थतो होए छे, त्यार बाद, उबी जिटली लाइनो आवे, ए बद्धी पेपर ना समांतर, एलक स्ट्रेट होवी, जुई, त्यार बाद, अ अनिया एक दूरमा आजारे आवदी पोईंट मा बेगी थाए छे लाइनो, आने आपड़े वेनिशिंग पोईंट तरीके ओड़किया छे, आ लाइन पण एज पोईंट मा बेगी थाशे, एवरिते आपन, तो आवरिते आ एक लंब गन, यानि क्यूब आकार नू अबजेक आपने तयार थाए छे, पण ए जेम जेम लाइन दूर जाए सरीर्थी, एम ए लाइन ना नी थती जाए, ए निती नियम आधारीत, आ अबजेक्ट आपने तयार करवानों होई छे, आवरिते तमें जो सो तो एक क्यूब बने छे, आवे याँ जे ब्रोकन लाइनू करू छो जे आपने देखाती न थी, पण एनू अस्तित्व छे, आरिते एक क्यूब तयार थाए छे, अने बाकी नी जार्याबदी लाइनों छे, ए पछी तमारे रभ करवानियों छे, तो यहां में बे प्रकाना तमने अबजेक्ट बतावे, एक राउंड वळों कहो छे, आनो एक काम करजो के गरे जी तमने आवा प्रकाना इंस्ट्रूमेंट या साधन सामकरी मले, सव प्रथम तो ग्लास थी सरू करजो, ग्लास बनाओ है मानों के, तो की उरितने श्रक्चिर आवे, तो आपने आमा जे सीखे, एज वस्तु आमा छे, सव प्रथम तमे आरिते लाइन आनि वर्ख करो, आने त्यार बाद येनुट निच्च छेले टर्न आपो, आने ये ओल टाइप नों सेब छे, तो आवा सिम्पल सिम्पल जे ओब्जेक्ट तमारा गरे इजिली अवेलेबल होए, एनू पहले ड्रोईंग करो, त्यार बाद येना थी अगरा ड्रोईंग उतमने मोखली आप इसके आपड़े सेडिंग किरते करे शो, आजे फक्त आपड़े पेंसिल धी लाइन ड्रोईंग नीच वाद करे छे, तो सबजेक्ट नू नाम चे अबजेक्ट ड्रोईंग, थैंक्यू